So hello guys, कैसे हूँ आप लोग तो guys कि आप भी अपने phone में Free Fire के application को install करते हो और application install नहीं हो रहा है अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हो, मैं इस application को tap करहूँ Free Fire का latest application है और जैसे हम इसको install करते हैं, उसके बाद app not install का problem हो रहा है एंड मैं आपको यही बताऊंगा कि यह प्रडलम आपके साथ क्यों हो राइस को सौल ले करने का सबसे इजी ट्रिक कौन सा है तो यार वीडियो को सुरू से लेगा लास सक देखना ताकि आपको हर चीज अच्छे से समझ में आ जाए और अगर आप हमारे चल पर ने आ रहे हो तो पहले वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सिस्क्राइब कर देना ताकि मैं आपको ऐसे अच्छे अच्छे वीडियोस देता रहूं तो चलिए गया इस वीडियोस सुरू करते हैं ZOMBIE APOCALYPSE अगर आपके फ्रीफार के डाउलोड करोगे तो वहाँ पर डारेक्ट इंस्टॉल हो जाता है तो अभी हम जानते हैं कि यह प्रॉलम एक्चॉल में होता क्यों है मतलब इसका मेन करण क्या है इस प्रॉलम का तो देखो इसके काफिस जारे रीजन हो सकते हैं पहले रीजन यह है अगर आपके फ़ोन में स्टॉरेज कम है मतलब कि 1 GB नहीं है या उससे भी कम है मैं SD Card की बात नहीं कर रहा हूं मैं आपके फोन के इंटर्नल इस्टॉरेज की बात कर रहा हूं अगर internal storage अगदम कम है और वैसे में इस free fire के application को अगर आप अपने phone में install करोगे तो वहाँ पर app not install का problem तो आएगा ही आएगा क्योंकि आपके phone में storage कम है तो आप install करने से पहले ये चेक कर लो कि आपके phone में storage है या नहीं अभी हम बात करने हैं दूसरे reason के बारे में आपके phone में जो free fire का application है उसका bit कम है मतलब कि आपके phone में जो भी application support करता है वो आपके processor के उपर depend करता है उसका एक fix bit होता है 128 bit या फिर 64 bit या फिर 264 bit ऐसा bit रहता है तो उसी type का application सिर्फ आपके phone में चलेगा उसके अलावा कोई दूसरे bit का application डाउनलोड करके अगर आप अपने phone में install करोगे तो वैसे में आपके phone में नहीं चलेगा समझ लो कि यह आपके phone में compatible नहीं है support नहीं करेगा तो देखो इसके लापको क्या करना है आपको free far के अलग-अलग bit के application को डाउनलोड करना पड़ेगा क्योंकि आपके phone में जो पहले से application है वो हो सकता है किसी दूसरे bit का हो तो वैसे में install करोगे तो एप not install का problem तो होगा ही तो अभी आपको free far के अलग-अलग bit के application को डाउनलोड करना पड़ेगा लेकिन आपको ये बात को यहां रखना है कि आपको free far के latest application का अलग-अलग bit को डाउनलोड करना है क्योंकि अगर आप कोई old version का डाउनलोड करते हो तो वैसे में आपका free far समझ लो चले गया ही नहीं चलेगा तो आपको सबसे पहले chrome browser में चले जाना है या फिर कोई भी browser अगर आप यूज करते हो उसमें आपको चले जाना है फिर आपको यहां पर लिखना है free far latest application फिर आपको उपर मही एपको pure वाला website में जागा यहां पर मैं जिसमा जिस में क्लिक करा हूँ आपको same to same इसी में क्लिक करना है फिर यहां पर अलग-अलग bit का डाउनलोड करने का option आ जाएगा तो आप इस तरीके से free far के अलग-अलग bit के application को डाउनलोड कर सकते हो तो आपको इन 2-3 जीतना भी हाँ पर दिख रहा है सभी को डाउनलोड कर लेना है सभी को डाउनलोड कर लेना एक बाद आपको एक-एक करके install करके देखना है कोई ना कोई application आराम से अपको phone में चल जाएगा क्योंकि browser से download करोगे तो ऐसा ही होता है कभी कभी install होता है तो कभी कभी नहीं होता तो अभी आपको free fire के application के अलग-अलग bit को डाउनलोड करना है फिर आपको install करके देखना है तो इस तरीगे से आप free fire के app not install program को पूरा solid कर सकते हो इसके अलाबा अगर ऐसे करने के बाद भी आपको फोन में free fire install नहीं हो रहा है free fire चली नहीं रहा है तो ऐसे मैं आपको एक simple solution बता रहा हूँ आपको play store में चले जाना है यहाँ पर आपको free fire लिख देना है free fire लिखने पाद free fire का application अगर आपको फोन में सोख हो रहा है your device not compatible ऐसा कुछ आता होगा मतलब कि आपके फोन में इसका वर्जन कोई भी सपोर्ट नहीं कर रहा है तो आप जाहो तो ब्राउजर से ट्राइ करके देख सकते हो क्योंकि play store में काफी सारे फोन ऐसे होते हैं जो अच्छे फोन होते हैं तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सस्क्राइब कर देना ताकि मैं आपको ऐसा ही free वाके problem के solutions को देता रहूं पर वीडियो को लाइक करो चैनल को सिस्क्राइब करो तो चलीए कर इस मिलते हमारे next studio पर